Hey students, welcome back, welcome again. So आज बच्चों हम लोग बात करने जा रहे हैं SEXUALLY TRANSMITTED DISEASES के बारे में, या इनको शॉर्ट में हम लोग कहते हैं एनसीईआरटी में क्या नाम दिया है, एसटीडीज। तो एसटीडी की बात करी जाए तो हमारे पास लिस्ट बहुत लंबी तो नहीं है, लेकिन ये कह सकते हैं बहुत कम डिजीजेस भी नहीं है। टोटल हमारे पास 8 डिजीजेस हैं, chlamydiasis, warts, hepatitis B, HIV AIDS, herpes, syphilis, trichomoniasis and gonorrhoea. अब इसमें जो कंफ्यूजन हमारा होता है कि सर ये जो आठ हैं ये कहीं ना कहीं बैक्टीरियल डिजीज़ से, कहीं ना कहीं वायरल डिजीज़ से या किसी और टाइप की डिजीज़ से मर्ज होने लगती हैं, तो एग्जामिनेशन में इसको रिकॉल करना that is practically an art. तो इसके लिए हमारे पास एक बड़ी सिंपल सी ट्रिक है। ट्रिक हमारी क्या है कि क्लासिक वॉरियर ट्रिपल एच। अब आपने ट्रिपल एच का नाम तो सुना ही होगा अगर आपने कभी डब्ल्यू डब्ल्यू ई का कोई भी मैच देखा है। सो वो ट्रिपल एच हमारे क्या हैं, क्लासिक तो है ही है, और वॉरियर से कम उनको आप आकिएगा मत। सिंपली ट्राइज गन, तो उन्होंने क्या किया है, पहली बार आई थिंक गन ट्राई करी है, तो उसी को हमने ट्रिक बना दिया कि classic warrior triple H simply tries gun. अब देखिए इससे हमें मिलने क्या वाला है, तो अगर आप इसको लाइन से लिख देंगे तो आपको कहीं ना कहीं कई सारी, कई सारी क्या मैं कहूँगा सारी की सारी एसटीडीज का आइडिया हो जाएगा। देखिए क्लासिक के सीएलए से हमें क्या पता चला कि बात हो रही है सर क्लैमीडियासिस की। वॉरियर के वॉर से हमें क्या पता चला, वॉर्ड्स के बारे में। पहला वाला एच हमें बता रहा है हेपेटाइटिस बी, दूसरा एच बता रहा है एच आई वी एड्स, और तीसरा एच बता रहा है हर्पीज। तो एच, एच और H, hepatitis B, H I V AIDS और हर्पीज। नेक्स्ट हमारे पास सिंपली है, तो सिंपली के अगर आप सिंप से थोड़ा आइडिया लगाएंगे तो आपको साइफाइलिस याद आ जाएगा, और ट्राइस के ट्राई से आपको याद आएगा ट्राइकोमोनियासिस, और गन से आपको कहीं ना कहीं गोनोरिया का आइडिया हो जाएगा। तो बड़ा सिंपल है, classic warrior triple H simply tries gun, chlamydiasis, warts, hepatitis B, H I V AIDS, herpes, syphilis, trichomoniasis and gonorrhoea. अब इसमें रिसेंटली हमारी नीट में इससे एक सवाल पूछा भी गया है। उसके अलावा इसमें एक बात यह है कि ये जो तीन ट्रिपल एच में जो एच है ना सर, ये एंटीबायोटिक से ट्रीट नहीं किए जा सकते। तो अगर आप एंटीबायोटिक्स का ट्रीटमेंट करना चाह रहे हैं तो फिर आप बची कुची सारी बीमारियों को कर सकते हैं, इनको आप एंटीबायोटिक से ट्रीट नहीं कर पाएंगे। एक बात तो इसमें ये हो गई। तो I hope you love this video. अगर आपको ये पसंद आई है तो ज़रूर ज़रूर इसको शेयर करें अपने दोस्त या रिश्तेदार, and give this video a thumbs up. और अगर आपको ऐसी क्रेजी वीडियोस देखनी है, कन्फ्यूजन्स को अवॉइड करना है, तो एक बार हमारे चैनल की प्लेलिस्ट को ज़रूर विजिट करें। वहाँ आपको बायोकेमिस्ट्री से रिलेटेड बहुत सारा स्टडी मटीरियल मिलेगा। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep learning.